Hey everyone, welcome back to my channel और मेरा नाम है Sonam इस चैनल पर आपको देखने को मिलेगा प्रोड़क्ट रिव्यू और हॉल ट्राइओन हॉल आप देख सकते हैं और अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल और अगर आपको ये वीडियो थोड़ा भी हेल्फुल लगे ओनलाइन शॉपिंग के लिए या थोड़ा भी आपको पसंद आए तो प्लीज गीव आ लाइक और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ जरूर शेयर करें तो आज मैं हॉल लेके आई हूँ ये summer appropriate मैंने t-shirts order किये थे ये बहुत सारे है और t-shirt और top है ये मिंत्रा से मैंने order किये है सो इनका मैं आज try on review करने वाली हूँ हॉल करने वाली हूँ सो चलिए फटा-फट से वीडियो को start करते जो मैं products आपको दिखाने वाली हूँ इन सबी product की link आपको description box में मिल चाहिए आप वहाँ से check कर सकते हैं और ये सारे मिंत्रा से purchase किये हुए है सो first top जो है ये full sleeves का है t-shirt top है roadster brand का है ये open करने पर कुछ ऐसा दिखता है ये मैंने पहन भी लिया है सो ये already unbox हो चुका है open हो चुका है ये balloon sleeves है और ये navy blue color में top है उपर से round neck है इसका size मैंने order किया है M और ये नीचे से कुछ ऐसा pattern आएगा bubble type का top है तो back से भी पूरा plane है और थोड़ा सा यहाँ पे sleeves के पास भी detailing दी हुई है आप check कर सकते है इनके real price जो है वो में screen में mention कर दूँगे क्योंकि बहुत सारे top दे तो real price मुझे आद नहीं है माकि आप description में जाके link से आप check out कर सकते है so ये first top है first t-shirt top है जो मैंने order किया है next मैं आपको दिखा रहे हूँ ये half t-shirts है बहुत ही vibrant color है बहुत तो powder blue color में है must and harbor का है और ये इसका size मैंने order किया है M ये regular t-shirts है आप अगर college wear है बहुत सारे लोग t-shirts prefer करते है summer में बहुत use होते है so उसके according बहुत अच्छा material है बहुत soft है और fully stitchable है back से भी पूरा plain है इसमें आपको round neck मिल जाता है और पूरा full size t-shirt है crop बिल्कुल नहीं है so third जो है ये top है t-shirt नहीं है ये must and harbor brand का है इसमें size मैंने order किया है S ये भी 3-4 sleeves का top है ये इसमें square neck मिल जाता है आपको वीडियो में आप देख सकते हो और dark color है इसलिए see-through बिल्कुल नहीं है bubble sleeves है 3-4 यहाँ पे लास्टिक लगी हुई है और ये front से crop है आप tryon में देख सकते हो front से crop top है और back से long है और half pattern में यहाँ पे ruffles बनाए गए है अगर आपको clearly visible हो रहा है तो otherwise आप tryon में देख सकते हो वहाँ पे समझा जाएगा so ये third top है जो मैंने buy किया था और इसका भी material बहुत अच्छा है इसको एक बार मैंने wash भी किया है और बहुत अच्छा है बिल्कुल भी color fade नहीं होगा और अब जो मांकी के tops है ये मैं अभी open करूंगी so first open करते है क्योंकि मैंने भी इनको open नहीं किया है ये मुझे कल ही रिसीव हुए है so देखते हैं कैसा है so ये टी-शिर्ट है एथर ब्रेंड का है इसमें भी size मैंने order किया है M, round neck है I think half है ये yes इसके sleeves, half sleeves है M size है इसका material मुझे बहुत अच्छा लग रहा है बहुत soft है वो जो पतला वाला cotton आता है होजरी cotton वो है so पहने में भी बहुत breathing है बहुत comfortable होगा back से भी पूरा plane है so ये तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है हाँ बस थोड़ा इसमें short sleeves है तो अगर किसी को short sleeves नहीं पसंद है तो वो आप इसकिप कर सकते है otherwise material wise बहुत अच्छा है बहुत soft है so summer के लिए तो बहुत अच्छा है so next show है so सब का favorite always in जो होता है black so ये black ether brand का है M side है same इसका भी white cotton material है इसको भी open करके देखते हैं ये regular t-shirt है इसमें half sleeve साब को मिल जाती है okay front से भी round neck है बट ये round neck ये open वाला होता है ये निक में ऐसा अगर आपको समझा रहा है तो फोन पे so ये निक का डिजाइन ऐसा है और black color में है बहुत soft है बहुत soft cotton है और बिल्कुल breathable है front and back both से plain है बहुत अच्छा है regular black t-shirt है plain and plain black or plain white t-shirt मिलते नहीं है regular बहुत मुस्किल से मिलता है मुझे ये दिखा और वो मेरे साइज का भी था तो मैंने फट से उसको काट में अट किया और order भी किया so next जो देखते है next क्या है ये भी ether brand के है I think मैंने दो ये ब्रैंड इस पार order किये ether और must and harbor और इनके पहले भी मैंने बहुत सारे product order किये है बहुत अच्छा material रहता है आप एक बार wash करोगे ना तो कपड़ बिल्कुल ऐसे नया जैसे दिखने लगेगा इसलिए मुझे बहुत पसंद है और बिल्कुल फेड नी होता है so ये है yellow color में इसका brand है ether size मैंने order किया है M ये भी half t-shirt है sleeves थोड़ा चोटे है और ये front से round neck है जो मैंने green color में दिखाया था same यही pattern था बस color difference है इन दोनों का और long है कोई भी crop top नहीं है crop t-shirts नहीं है regular t-shirts है बहुत ही soft breathing material है पतला और ये yellow color summers में तो बहुत अच्छा लगता है और मेरा favorite भी है one of my favorite so ये yellow मुझे बहुत अच्छा लगा था mustard yellow color है so आप देख सकते हो इसका भी size मैंने M order किया है so next open करता है so again ये ether brand का है और इसका भी size मैंने order किया है M ये भी same Y pattern का t-shirts है बहुत पतला बहुत soft material है और ये summer's के लिए मैंने order किया है तो सब के material मैंने ऐसी देखा है breathable हो जो बहुत soft हो ऐसा लगी ना कि कुछ पहना है पहनने के बाद so ये इसके sleeves में थोड़ा सा short है और ये full size t-shirts है front and back दोनों से plain है ये dark red से थोड़ा सा ने ऐसा maroon mix जो होता है वो वाला color है बहुत अच्छा लग रहा है round neck है इसमें भी front से so next जो है ये है ether brand का again M size order किया है ये pink color में है और ये normal regular t-shirt है half sleeve size में front size में round neck मिल जाता है यहां पर आपको थोड़ा ऐसा print है t-shirt में science of simple logo है और ये color बहुत soothing है बहुत अच्छा है pink color but मैं pink नहीं रखोंगी I don't know why but मुझे ये पता नहीं मुझे इतना अच्छा नहीं लग रहा है so ये आजकल मैं थोड़ा nude color मुझे जादा अच्छा लगते है so ये color तो मैं return करने वाली हूँ but बहुत अच्छा material same वही material जो अभी तक सारे top को मैंने दिखाया पतला cotton और बहुत soft बहुत soft है so summer's के लिए बहुत अच्छा है next open करते हैं ये है ये एक कुर्ती पैटन में है मैं भी जस्ट अभी open कर रही हूँ और एक short कुर्ती जो आपको jane's denim के साथ बहुत अच्छी लगेगी वो ऐसा है full sleeves का है तो summer's के लिए perfect है अगर आप धूप में जा रहे हो इसका red color है इसमें navy blue और white color के thread से इसमें embroidery की हुई है और इसका size order किया है मैंने M और इसका brand है विशुद आपने बहुत सुना होगा कुर्ते में भी विशुद आता है ये short कुर्ती है back से पूरा plane है इसमें a mandarian collar है और साथ में यहाँ पे dory दी हुई है आप इसको tie कर सकते हो ओके इसके साथ ही स्लीप्स में भी यहाँ पे embroidery का पूरा वर्क है बहुत हैवी है और ये ब्लू डेनिम के साथ आप पैन होगे न बहुत अच्छा लगेगा और जो लास्ट पीस है वो देखते हैं और किया है मैंने must in harbor brand का है आप देख सकते हो rubber print जो होता है वो है बैक से पूरा प्लेन है फ्रेंट से ये राउंड नेक आपको मिल जाता है ये navy blue और black color बहुत सारे लोग prefer करते हैं और ये मुझे एक अच्छा दिख रहा तप इस तो मैंने order कर दिया इसको आप regular basis पे इसको पहन सकते हैं घर पे बाकी आप सब को इस ट्राइओन में देख सकते हैं पहनने पे कैसा लूका रहा है अगर आप अच्छा से style करोगे तो यही plain top summer में बहुत अच्छे लगेंगे ये था आज का haul वीडियो आप सब को पसंद आया हो और अगर पसंद आया है तो प्लीज लाइक करिए और ये चैनल को सब्सक्राइब करिए और जल्दी मिलती हूं मैं नेक्स्ट हॉल वीडियो के साथ तब तक हे लिए टाटा बाबाई